Hello friends, welcome to Ivaan's World. तो आज हम हरी और ताज़ी ताज़ी धनिया की चटनी बनाएँगे। सो इसके लिए देख सकते हैं, दो मुट्ठी मैंने धनिया ली हूँ और इस धनिया के बस हम पत्तों को निकाल लेंगे, इसे साफ़ कर लेंगे अच्छे से इसमें, क्योंकि इसमें मिट्टी में होते हैं तो मिट्टी बालू सब लगे होते हैं। सो देख सकते हैं मैंने इन सब धनिए से पत्तों को और थोड़े से डंठल हैं उसे निकाल ली हूँ और जड़ को फेंक दी हूँ। अब हम इसे तीन चार बार वॉश कर लेंगे, पानी से धो लेंगे। उसके बाद मैं देखो प्लेट में रखी हूँ और एक टमाटर लेंगे, एक हरी मिर्ची और चार पांच लहसुन की कलियाँ छिलकर। आपकी हरी मिर्ची मेरी बहुत तीखी थी सो मैंने एक लिया, आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप दो भी ले सकते हैं। सो इस तरह से मैंने टमाटर को मोटे मोटे चॉप्ड कर लिए हैं। धनिया को भी हल्का चॉप्ड कर लें बस थोड़ा, क्योंकि फिर मिक्सर में पीसेंगे तो ये फिर अच्छे से ग्राइंड हो ही जाएगी। सो इस तरह से हम सब चीज़ों को ले लेंगे और हम मिक्सर जार लेंगे और इसमें बारी बारी से चीज़ों को डालेंगे। सो इसमें पहले मैंने धनिया जो मैं धोकर साफ़ कर कट कर कर रखी थी वो डाली हूँ और इसके बाद हम हरी मिर्ची डालेंगे और लहसुन की कलियाँ डालेंगे। पाँच देख सकते हैं चार पाँच लहसुन की कलियाँ थी, एक हरी मिर्ची और टमाटर। और बस इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है, आपको जितना नमक लेना है थोड़ा ही नमक डालें क्योंकि धनिया फिर पीस के थोड़ी ही हो जाएगी चटनी हमारी। सो और अब हम इसे मिक्सर में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटर जो हमने डाले थे उसके मॉइस्चर से ही ये धनिया की चटनी रेडी हुई है। और देख सकते हैं कितनी ताज़ी ताज़ी हरी हरी धनिया की बहुत ही टेस्टी चटनी है। इसे आप पकौड़े पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। सो ठंडी में धनिया की चटनी खाएं। Thanks for watching.